Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिज़ाइनर sleeves बनाएंगे और ये हम Puff Sleeves बनाने वाले हैं, विद बेल्ट में हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर फैब्रिक ले लिया है। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर साथ में मैं दो ही sleeves कट कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे फोर फोल्ड फैब्रिक रखा है। अगर आप एक sleeves कट कर रहे हैं तो आपको करना है सिर्फ एक बार फोल्ड करना है फैब्रिक को, ठीक है। अब हमें यहाँ पर sleeves की जो टोटल लेंथ है वो टेन इंच की रखनी है और यहाँ पर मैंने सिक्स इंच पे मार्क किया है। सिक्स इंच पे मार्क करने के बाद इस तरह से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देनी है। फिर हमें यहाँ पर Puff Sleeves बनाने के लिए फोर इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो फोर इंच एक्स्ट्रा लेने के बाद इस तरह से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। इसके बाद जितना भी हमारा आर्म होल है वो हमें ले लेना है। तो हमारा आर्म होल आ रहा था नाइन पॉइंट फाइव इंच, तो हमने उतना ले लिया है और यहाँ से लाइन को ड्रॉ कर दिया है। अब यहाँ पर टू पॉइंट फाइव इंच पर हमें sleeves को डाउन कर देना है और इस तरीके से sleeves का शेप देना है। तो देखिए, नॉर्मली जैसे हम sleeves बनाते हैं वैसे ही हमने यहाँ पर ड्रॉ किया है, बस हमने फ्रंट साइड से फोर इंच एक्स्ट्रा ले लिया है पफ बनाने के लिए, ठीक है। तो ये हमारी sleeves की मार्किंग हो गई है और अब इसमें हमें ऊपर के साइड से भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेना होगा। तो मिनिमम हमें थ्री इंच तक एक्स्ट्रा इसमें लेना है। अगर आप थ्री इंच फोर इंच ले सकते हैं और अगर आपको ज़्यादा ही पफ लेना है तो आप फाइव से सिक्स इंच तक भी ले सकते हैं, लेकिन ये फोर या थ्री इंच तक हम लेंगे तो पूरा मीडियम साइज़ का पफ यहाँ पर क्रिएट होता है जो कि सुंदर दिखता है। अगर आपको ज़्यादा पफ चाहिए तो आप फाइव से सिक्स इंच तक इसको ले सकते हैं ऊपर के साइड पर। तो मैंने यहाँ पर थ्री इंच पे मार्क करके इस तरीके से शेप दिया और sleeves के साथ ही हमने इसको इस तरह से मिला दिया है। यहाँ पर हमने जो sleeves कट की मार्किंग की थी वो हमने कट कर ली है। ये देखिए इस तरह से। अब जहाँ पर हमने फोर इंच लिया था ना, वहाँ पे हमें कट लगा देना है। अब यहाँ पर हमारे पास जो sleeves का साइड वाला पार्ट कट किया था वो बच गया है। तो यहाँ से हम बेल्ट निकालेंगे। तो बेल्ट की जो लेंथ रख रहे हैं वो हम three point four point five inch रख रहे हैं इस तरह से, और इसे हमें लाइनिंग फैब्रिक पर भी कट कर लेना है। ये देखिए आ रहा है सिक्स पॉइंट फाइव इंच हमारा sleeves राउंड है, थर्टीन इंचेस का हाफ सिक्स पॉइंट फाइव इंच और टू इंच मार्जिन के लिए लिया तो एट पॉइंट फाइव इंच करके मार्क कर लिया। अब हमें sleeves में प्लेट्स डालनी है। तो जहाँ से हमने इसमें कट लगाया था उसके वन इंच थोड़ा आगे से हमको यहाँ पर प्लेट्स डालना स्टार्ट करना है।
तो हम यहाँ पर गैदर्स वाली प्लेट्स डाल रहे हैं। प्लेट्स जो नॉर्मल होती है एक एक प्लेट्स डालते हैं, वो वाली हम नहीं डाल रहे हैं। यहाँ पे हमें गैदर्स करके प्लेट्स को डालना है, या आप बड़ी सिलाई कर कर भी इसको खींचेंगे थोड़ा तो इस टाइप से ही गैदर्स बन जाएंगी। तो यहाँ पर हम इस तरीके से प्लेट्स डालेंगे। सेम इसी तरीके से हमें नीचे के साइड से भी डाल देनी है। ऊपर और नीचे दोनों हमें सेम डालनी है, जैसे हमने ऊपर डाली वैसे ही हमें नीचे डालनी है। ये देखिए इस तरह से। तो ये वाली प्लेट्स जो थी वो हमने यहाँ पर डाल ली है। अब हमें इसका बेल्ट रेडी करना है। तो बेल्ट रेडी करने के लिए ये हमारी देखिए इसकी जो लेंथ है वो 4.5 इंच का हमको सेंटर लेना है। सेंटर पर हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। साइड से दोनों साइड से वन वन इंच एक्स्ट्रा ले लेना है। अब यहाँ पे हमें टू इंच पे मार्क करना है, लाइन को ड्रॉ कर देना है। दूसरे साइड भी टू इंच पे मार्क करेंगे और लाइन को ड्रॉ करेंगे। सॉरी, अब हमें यहाँ पे टू टू इंच पे मार्क करना है। यहाँ पर भी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। अब जो देखिए हमने जो लाइन ड्रॉ की है उसका हमें सेंटर लेना है और सेंटर पर इस तरीके से शेप देना है। ये देखिए तिरछी लाइन ड्रॉ करनी है। ये देखिए यहाँ पर इस टाइप से शेप दे देना है और इसको स्ट्रेट कर देना है। इसको हम कट करेंगे और साथ में इसमें हमें लाइनिंग जो पेपर पेस्टिंग होती है उस पर भी हम इसको कट करेंगे।
कट कर लिया है, इसको हम पेपर पेस्टिंग पर कट कर रहे हैं। साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेकर हम इसको कट करेंगे। देखिए इस तरह से इसको रखेंगे और मेन फैब्रिक को भी कट कर लेना है इसी के साइज़ के अकॉर्डिंग। अभी हम इसको स्टिच करेंगे तो मेन फैब्रिक जो है वो राइट साइड पर रखा है, उसके ऊपर हम लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे और इसको स्टिच करेंगे। ये देखिए इस तरह से कॉर्नर पर कट लगा देना है और इसको पलट देना है। सेम इसी तरीके से जो उसका दूसरा पार्ट है वो भी हम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। ये देखिए इस तरह से दूसरा पार्ट भी कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पर भी जो कॉर्नर है वहाँ पर कॉर्नर निकाल कर स्टिच करना है।
अब देखिए यहाँ पर हमें मोतियों को लगाना है, तो मोती को यहाँ पर हम टक करेंगे इस तरह से। तो मैंने यहाँ पे ऑफ वाइट कलर के मोती लिए हैं और इस तरीके से पहले जो इनके कॉर्नर वगैरह कॉर्नर कॉर्नर है पहले हम वहाँ पर इनको टक करेंगे मोतियों को। ये देखिए इस तरह से मोतियों को टक करना है और सेंटर पर भी टक कर लेना है। तो इस तरीके से हमने मोतियों को टक कर लिया है और अब इसे हम नीचे के साइड इसमें पट्टी लगानी है। पट्टी की विड्थ हमने टू इंच की रखी है और इस तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे, अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। अब यहाँ पर हम ऊपर के साइड से इसको स्टिच कर देंगे। तो इसका सेंटर ले लेना है और सेंटर पर इस तरह से रखकर इसको स्टिच करना है। यहाँ से भी इसके ऊपर से एक स्टिच करेंगे। तो देखिए हमने sleeves को स्टिच कर दिया है। तो ये sleeves हमारी बनकर कंप्लीट हो गई है। तो अब इसे हम Blouse में टक करेंगे और सॉरी स्टिच करेंगे कि किस टाइप से इसका लुक आएगा और किस टाइप से इसको स्टिच करना है। ठीक है, तो हमने फ्रंट और बैक वाला पार्ट कंप्लीट कर लिया है। तो जो फ्रंट वाला पार्ट है उसकी वीडियो जो है वो हमने चैनल पर अपलोड कर दी है, आप उसको जाकर देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने sleeves को जैसे नॉर्मली स्टिच करते हैं sleeves को वैसे ही करना है। तो हमने sleeves को स्टिच कर लिया है और इसकी जो फिटिंग है वो भी वैसे ही डालनी है जैसे कि हम सारी sleeves की डालते हैं।